नियम तभी कारगर होते हैं जब उनका पालन ठीक से कराया जाए, लेकिन बुरहानपुर में कुछ अलग ही तस्वीर सामने आई है। जिला कलेक्टर प्रवीण सिंह के आदेश के बाद मंडी रेणुका कृषि उपज मंडी में लगाई जा रही है, लेकिन जिस उद्देश्य के साथ इसे यहां लगाया गया वो पूरा होता नजर नहीं आ रहा। नियमों की खुलेआम धज्जियां उड़ाई जा रही हैं, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं किया जा रहा, जो आने वाले वक्त में संक्रमण की दर को बढ़ा सकता है। बावजूद इसके जिम्मेदारों का कोई भी ध्यान इस ओर नहीं है। तस्वीरें देख के आप अंदाजा लगाइए किस तरह लोगों की यहां पर एक भीड़ नजर आ रही है। बड़ी भीड़, बड़ा तबका भीड़ का नजर आ रहा है लोगों का, और कई लोगों ने तो मास्क भी नहीं लगाया है। ये तस्वीरें बुरहानपुर की है, मध्य प्रदेश की, जहां जिला कलेक्टर प्रवीण सिंह के आदेश के बाद मंडी को शिफ्ट किया गया रेणुका कृषि उपज मंडी में, और लोग खरीदारी करने के लिए जब पहुंचे तो इस तरह की तस्वीर निकलकर सामने आई।
इसी कारण से जिला प्रशासन द्वारा जो हमें निर्देश दिया गया है कि कल दिनांक से शनिवारा के अंदर सिर्फ फल फ्रूट मंडी रहेगी और सब्जी, आलू, प्याज, अदरक, लहसुन ये रेणुका मंडी प्रांगण में शुरू किया जा रहा है, क्योंकि बहुत ज़्यादा भीड़ हो रही है और त्योहारों को देखते हुए चिल्लर लोग भी आ जाते हैं थैलियाँ लेके खरीदने। इसीलिए सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करने के लिए और कोविड नाइन्टीन का पालन करने के लिए और कोरोना को रोकने के लिए कल दिनांक से सब्जी मंडी रेणुका मंडी पे हम उसको शिफ्ट कर रहे हैं।
बड़ा सवाल बस यही है कि आखिर जिस उद्देश्य के साथ यहाँ पर सब्जी मंडी लगाई गई है, ये तस्वीरें देखने के बाद भी कोई जिम्मेदार कोई एक्शन क्यों नहीं ले रहा? आखिर क्या संक्रमण बढ़ने का हम इंतज़ार कर रहे हैं? और लोगों की समझ कहाँ है जब लगातार प्रशासन सरकार अपील कर रही है, लोग ऐसे में सुनने को तैयार क्यों नहीं है? यहाँ गलती आम लोगों की भी है जो यहाँ खरीदारी करने पहुँचे, और प्रशासन की भी है जो अब जिम्मेदारी से ध्यान नहीं दे रहा है।